Friends, hi, my name is Rothar, Rothar Jelis is my name. अब मध्य प्रदेश की अगर तुम काउंसलिंग कर रहे हो तो सबसे पहले तुम्हें जरूरी है जानना MITS, क्योंकि भाई इस कॉलेजेस के बारे में। सो, अलग अलग कॉलेजेस हैं, H G S I T, D A B B, J E C, M I T S, R G B B, Ujjain engineering college, Sati Vidisha, and उन कॉलेजेस की डिटेल इंफॉर्मेशन के आखिर कौन कौन सी ब्रांचेस मिलेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक गवर्नमेंट एडेड कॉलेजेस है। गवर्नमेंट एडेड कॉलेजेस मींस जो फाइनेंशियली मदद गवर्नमेंट से मिलती है, सपोर्ट हेल्प गवर्नमेंट से मिल रही है, बट मैनेजमेंट जो है वो प्राइवेट है, उसको कहते हैं हम government aided colleges. So government aided colleges में फायदा क्या होता है, क्योंकि मैनेजमेंट प्राइवेट होता है तो उसमें ज्यादा इंटरफेयर नहीं होता है गवर्नमेंट द्वारा, बट यस हेल्प और दूसरी चीजें गवर्नमेंट से मिल रही होती है। S G S I T S भी आपने नाम सुना होगा, बड़ा ब्रांड है और वो भी एक गवर्नमेंट एडेड कॉलेजेस है जहां पर फाइनेंशियल सपोर्ट तो गवर्नमेंट से मिलता है, राइट। सो ये इसका एक बेनिफिट है। और इन कॉलेजेस में क्या होती है कि फाइनेंशियल और सपोर्ट मिलता है बट इतना नहीं मिलता है, तो फीस थोड़ी सी एवरेज होती है, मतलब कम होती है, राइट, बट इतनी भी कम नहीं होती जो फुली गवर्नमेंट कॉलेजेस की होती है। सो MITS अगर हम इसकी बात करें तो आपको पता ही होगा करीब करीब लाख समथिंग इसकी फीस है, एक लाख दस हजार और लाख समथिंग, राइट। सो इस कॉलेजेस की बात करें 1957 का कॉलेजेस है, बहुत पुराना कॉलेजेस है और M I Madhav institute of technology. तो माधव, अब जरा इसको आ, करिए कि कहां से ये होगा, माधव राव सिंधिया ग्वालियर का कॉलेजेस है, उस टाइम पर मतलब बहुत पहले बना हुआ ये था कॉलेज, राइट। उन्नीस सौ सत्तावन का कॉलेजेस है। सो सिंधिया के बारे में सब जानते ही होंगे, ग्वालियर जी के, सो उसी के बेस पर ये बना हुआ है। आ, 1957 के बाद अगर हम फीस की बात करें तो लगभग लगभग 4 लाख इसकी फीस है। अब ये टोटल फीस की बात मैं कर रहा हूँ, राइट। अगर हम बात करें एक you know per year की तो आप एक लाख दस हजार समथिंग मानिए। ये एक नॉर्मल सिर्फ फीस है, हॉस्टल वगैरह चार्ज इंक्लूड नहीं है। और थोड़ा बहुत अगर हम और चार्जेस इसमें जोड़ देंगे, ये फीस वो फीस, तो एक लाख बीस हजार आप ये करिए। ये एक सिंपली इनकी फीस दी गई है, ट्यूशन फीस। सो पर लाख का जो आपको खर्चा आएगा वो यहाँ पर एक लाख दस हजार, एक लाख बीस हजार के करीब आएगा MITS में। और ब्रांच टू ब्रांचेस पाँच दस हजार ऊपर नीचे होते हैं, राइट, इसमें तो मेक श्योर करिएगा। नंबर ऑफ कंपनीज, बहुत सारी कंपनीज आती रहती हैं। स्टूडेंट जो रिक्रूट हुए तो 600, रीजन इसका क्या है कि 700 प्लस तो एक तो सीटें हैं इस कॉलेजेस में। सो, यहाँ पर हर तरह की ब्रांचेस लगभग लगभग मिल जाती हैं। पहला ऐसा कॉलेज है एमपी का, मध्य प्रदेश का, जहां पर भर भर के ब्रांचेस मिलती हैं। बहुत सारी ब्रांचेस आपको मिल जाएंगी, सीएस में भी, अलग अलग ब्रांचेस में भी। सो हाईएस्ट पैकेज गया था इनका 1 करोड़ का एवरेज पैकेज, लेकिन बहुत कम है, राइट। और अगर हम बात करें ये एक medium package, average package, so some time अगर हम और इसका देखेंगे मीडियम पैकेज तो वो करीब 3 लाख का ही रह जाता है, राइट। सो मीडियम पैकेज सिर्फ तीन लाख का रह जाता है। अब देखिए यार, हाईएस्ट पैकेज की हम इसलिए बात नहीं करते कि मान लीजिए कोई बच्चा बहुत टैलेंटेड ही है, तो अगर वो नहीं भी पढ़ा होगा और उसने एक्स वाई जेड कुछ कर लिया होगा तो गूगल जैसे लोग भी उसको दो दो करोड़ में, अभी लास्ट टाइम में न्यूज़ दे रहा था, और अगर देखें तो उस बच्चे का कोई बैकग्राउंड ही नहीं था, वो कॉलेज ही नहीं गया था। सो कई बार एक से एक दो चार लोग निकल आते हैं, राइट। सो हमेशा हमें कॉलेजेस को हाईएस्ट पैकेज से कभी भी जज नहीं करना चाहिए। अगर तुम सोच रहे हो कि तुम्हें भी एक करोड़ इस जैसे कॉलेजेस में रह के मिल जाएगा तो तुम गलत फहमी में हो, कहीं ना कहीं सपने संजो रहे हो। एक इससे आप कैलकुलेट कर सकते हो कि यस आपको ये पैकेज मिल सकता है वहां से, तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं एक हाईएस्ट पैकेज होने वाला है। बाकी अगर हम बात करें मीडियम पैकेज, उससे मैं कंपेयर करता हूं एक कॉलेजेस को, तो मीडियम पैकेज मेरी नज़र में इसका ये है ढाई से तीन एंड that's it. इसमें आप अपना लेके चलिए कि अगर आप तीन लाख रुपए का पैकेज आपको इनिशियली मिल जाएगा इजीली। चलिए, एलुमनाई बहुत सारे हैं इसमें, विजय कुमार, यहाँ पर अभय कंत, तो इन सबको आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट इस कॉलेजेस में ब्रांचेस कौन कौन सी मिलेगी, राइट। तो देखो यार, यहाँ पर सब सारी ब्रांचेस मिल जाएगी, सिविल मिल जाएगी, मैकेनिकल मिल जाएगी, इलेक्ट्रिकल मिल जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक मिल जाएगी, डबल ई आई ओ टी मिल जाएगी आपको, सी एस मिल जाएगी, I T मिल जाएगी आपको, यहाँ पर ई टी मिलेगी, इसी की जगह ई टी, इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी मिल जाएगी, computer science and artificial intelligence, computer science, artificial intelligence and machine learning, artificial intelligence and cyber security, even computer science and design आपको मिल जाएगी। यहाँ पर एक मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग जैसी ब्रांचेस मिल जाएंगी। तो हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। केमिकल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग सबसे पहले ये थोड़ी सी नीचे जाती है, इनका अगर हम कट ऑफ जाएं तो आप यहाँ पर देख सकते हो करीब करीब सात लाख तक भी इनका चला जाता है, right. So chemical engineering, automobile engineering ये बिल्कुल नीचे क्रम से आती है, सबसे नीचे आती है। सिविल इंजीनियरिंग, राइट, सो ये भी एक मिडिल वाली ब्रांच आप कंसीडर कर सकते हो, टॉप ब्रांचेस में नहीं आती। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग ये सबसे टॉप ब्रांच है इनकी। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मिडिल ब्रांच है, IT top branch है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिडिल ब्रांच है, ऑटोमोबाइल लोअर ब्रांच है, इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन ईटी एक एवरेज ब्रांच है, आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉनिक एवरेज ब्रांच है, राइट। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक भी मिल रही थी आपको, और कौन सी ब्रांच मिल रही थी, इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकम्युनिकेशन। अब अगर हम बात करेंगे यहाँ पर आईटी इंटरनेट ऑफ थिंग्स, तो देखो दो यहाँ पर आईटी है, एक तो आईटी सिंपल है और एक IT with internet of things. मतलब इंटरनेट ऑफ थिंग्स से क्या समझ रहे हो, राइट। इंटरनेट से चीज़ों को कहीं ना कहीं हम किस तरीके से बना सकते हैं, इंटरनेट का यूज़ करके चीज़ें किस तरीके से बना सकते हैं, ये सारी टेक्नोलॉजी उसके बारे में बताया सिखाया जाता है। मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग ये एक ब्रांच है जिसको अगर मैथमेटिक्स से ज़्यादा लगाव है वो इसको चूज कर सकता है। Artificial intelligence, AI and data science, ये एक ब्रांच है, right. And artificial intelligence and machine learning, तो ये सीएस से रिलेटेड ब्रांचेस की जाती है। तो एवरेज या मिडिल ब्रांचेस को मानिए आप, मिडिल ब्रांच है ये दोनों, राइट। सो ये अगर आपको सीएसआईटी नहीं मिल रही है तो this can be the good options for you. Computer science and data science, right. अगर आप computer science and design, sorry data science बोल रहा हूँ, तो ये भी 60 है, दो साल पहले ही ये आई हुई है, राइट। सो दो साल तीन साल पहले ही ये नई आई है। अब कंप्यूटर साइंस एंड डिजाइन ये भी आपको मिल जाएगी। Information technology, artificial intelligence and robotic, तो यहाँ आईटी की कुल मिला के तीन ब्रांचेस हो गई, simple IT, internet of things and information technology, artificial intelligence and robotic. तीसरा एक और जो ब्रांच है, यूनिक ब्रांच है, electrical engineering, internet of things. So internet of things का चीजों का इंटरनेट का यूज करके यहाँ पर क्या था, आईटी टेक्नोलॉजी में कैसे इंटरनेट का यूज किया जाता है, और यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रिकल चीजों में इंटरनेट थिंग्स का कैसे यूज किया जाता है। तो ये था सारी चीजें हमारी, राइट। आप आपने अलग अलग देखी यहाँ पर सारी आईटी यहाँ पर एक देखी तो आईटी आपको एक मिल गई, दूसरी आईटी इंटरनेट ऑफ थिंग्स से मिल गई, तीसरी आईटी आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक्स से मिल गई। तो घुमा फिरा के बात करें, किसी एक कॉलेजेस में सबसे ज्यादा सीटें, किसी एक कॉलेजेस में सबसे ज्यादा ब्रांच इसी कॉलेजेस में है, एंड दैट्स द रीजन. एक और इसमें है, राइट, थोड़ा सा माइनस पॉइंट बोलो या प्लस पॉइंट बोलो, um, फीस थोड़ी सी ज्यादा है, एंड दैट्स द रीजन कि बच्चे यहाँ पर जो लोग चाहते भी हैं एडमिशन वो नहीं ले पाते, और इसी वजह से इसका कट ऑफ थोड़ा सा हाई चला जाता है। रीजन हाई जाने का ये है क्योंकि आप ये समझ सकते हो कि मध्य प्रदेश में किसी गवर्नमेंट कॉलेजेस में सबसे ज़्यादा फीस इसी कॉलेजेस की है लगभग लगभग। सो दैट्स द रीजन जो लोगों का चूज करने का तरीका है, जो लोग इन ब्रांचेस को चाहते भी हैं थोड़ा सा फीस की वजह से इग्नोर कर देते हैं और पूरा का पूरा अटैक होता है आरजीपीवी और जेईसी कॉलेजेस में, क्योंकि यहाँ की फीस जो है वो बाईस हजार सत्ताईस हजार करीब करीब है। बट यस, प्लस पॉइंट इस कॉलेजेस का ये है कि तुम्हारी अगर रैंक अच्छी नहीं है और तुम चाहते हो एक अच्छा कॉलेज एक्सपोजर भी मिल जाए और गवर्नमेंट कॉलेजेस भी मिल जाए, तो yes you can choose that college. ये आप कॉलेज चूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर अगर आप सही तरीके से चॉइस फिलिंग करते हो, प्रॉपर वे में चॉइस फिलिंग करते हो, आपको समझना होगा कौन कौन सी ब्रांच मुझे करनी होगी, राइट। उस चॉइस फिलिंग में अपग्रेड का ऑप्शन का यूज करके या दूसरी चीजों का यूज करके एक अच्छी ब्रांच ले सकते हो। बट मेक श्योर करिएगा क्या कि इस कॉलेजेस में फीस हाई है, क्या आप वो पे कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। लेने के बाद अगर आप डिसाइड करोगे it would be very tough for you. Again हमने एक कोर्स भी बना रखा है जिसमें मैंने डीटी की 150 प्लस वीडियो अपलोड कर रहा हूं।
उसमें नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक दी जाएगा जहां पर एक एक चीज बताई गई है, सारे पैरामीटर्स को बताया गया है किस रैंक पर कैसे चॉइस फिलिंग करना है, इस कॉलेजेस में अगर आपको लेना है तो कैसे चॉइस फिलिंग करना है, वो वीडियो भी आप जाके देखिएगा। Thank you very much, thanks a lot, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए। Thank you very much, thanks.